हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि rrb Po/Clerk Pre exam से तो आप फ्री हो गए, लेकिन अगला एग्ज़ाम है ibps clerk pre का एग्ज़ाम। और rrb के एग्ज़ाम से एक चीज़ तो सीखने को मिली है कि भले ही क्लर्क का एग्ज़ाम है, लेकिन हम पहले से नहीं सोच सकते हैं कि पेपर का लेवल आसान रहेगा या हमारी शिफ्ट आसान रहेगी। कोई भी शिफ्ट आसान हो सकती है और कोई भी शिफ्ट मॉडरेट और कैलकुलेटिव हो सकती है, लेकिन ये पक्का है कि काफ़ी सारी शिफ्ट आपको मॉडरेट और कैलकुलेटिव ज़रूर देखने को मिलेगी। अब सात से आठ दिन बाकी हैं, तो इन सात से आठ दिनों में एक्स्ट्रा क्या चीज़ें ibps clerk के प्री एग्ज़ाम के लिए कर सकते हैं। देखो, एक ऐसा सब्जेक्ट जिस पर आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि बहुत सारे प्री एग्ज़ाम में देखने को मिल चुका है कि वो सब्जेक्ट मॉडरेट और कैलकुलेटिव आ रहा है, वो है क्वांट। यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स के अटैम्प्ट कम हो रहे हैं। अब करना क्या है क्वांट में, तो कोई ऐसा भी नहीं है कि क्लर्क का एग्ज़ाम है तो कुछ पीओ की चीज़ें पूछ ली या कुछ अलग से ऐसा पूछ लिया जिससे पेपर मॉडरेट और टफ हो गया। चीज़ें क्लर्क की ही रहेंगी, लेकिन उन्हीं को वो थोड़ा कैलकुलेटिव कर देंगे या मॉडरेट कर देंगे। अब जैसा कि नंबर सीरीज़ की बात करें तो मिसिंग नंबर सीरीज़ तो बहुत सारे स्टूडेंट्स से बन जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं रॉन्ग नंबर सीरीज़ कुछ ऐसी पूछ लेते हैं जहां हमें काफ़ी टाइम लगता है। तो ऐसी नंबर सीरीज़ को आपको प्रैक्टिस करना है। जो लेंदी नंबर सीरीज़ है इनकी आपको प्रैक्टिस करके जाना है, मिसिंग और रॉन्ग दोनों। कैसलेट, जितनी प्रकार की कैसलेट आप प्रैक्टिस कर सकते हैं करके जाइए, क्योंकि ये आपको काफ़ी सारे शिफ्ट में देखने को ज़रूर मिलेगी। और किसी भी शिफ्ट में जब कैसलेट आ जाती है तो कहीं ना कहीं वो शिफ्ट थोड़ी सी कैलकुलेटिव मॉडरेट ज़रूर देखने को मिलती है। उसके बाद बात करें डीआई, तो नॉर्मल डीआई की प्रैक्टिस तो आप कर ही रहे होंगे, टोटल निकालना, एवरेज निकालना, सीरीज़ निकालना, रेशियो निकालना, उसके बाद आपको परसेंटेज निकालना। लेकिन उन क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करके जाना है जो थोड़े कैलकुलेटिव देखने को मिलते हैं, लेंदी देखने को मिलते हैं, आपने प्री एग्जाम में भी देख लिए होंगे, ठीक है। मॉक टेस्ट में ऐसे क्वेश्चंस आपको ज़रूर देखने को मिलते होंगे। उसके बाद बात करें तो अर्थमेटिक। अब होता क्या है कि बैंकिंग एग्ज़ाम में बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनकी अर्थमेटिक की प्रैक्टिस नहीं होती है, अर्थमेटिक को वो स्किप कर देते हैं। लेकिन जिस तरह का अर्थमेटिक, जिस तरह का क्वांट एग्ज़ाम में देखने को मिल रहा है, अब अर्थमेटिक इंपॉर्टेंट हो गई है। मान लीजिए कोई डीआई ऐसी आ, आ गई जिसमें आप पूरे क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं कर पाए, मान लीजिए कोई कैसलेट ऐसी आ गई आप अटैम्प्ट नहीं कर पाए, तो कम से कम उसके जो नंबर रहेंगे वो अर्थमेटिक से आप कुछ हद तक निकाल सकते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस होगी। देखो, अगर दस आपकी शिफ्ट में दस अर्थमेटिक के क्वेश्चन आ गए तो चार से पांच क्वेश्चन ऐसे ज़रूर रहेंगे जो बहुत आसान होंगे। अब होता क्या है, प्रैक्टिस नहीं होती है तो वो भी टफ लगते हैं, तो उनको भी हम अटैम्प्ट नहीं करते हैं। किसी शिफ्ट में बारह या पंद्रह क्वेश्चन आ गए तो छः सात क्वेश्चन आपको आसान ज़रूर देखने को मिलेंगे। इसलिए अर्थमेटिक की प्रैक्टिस कीजिए, अभी भी सात आठ दिन बाकी हैं। कुछ चैप्टर की प्रैक्टिस करके जाइए, पूरे चैप्टर नहीं, सिर्फ कुछ चैप्टर की प्रैक्टिस करके जाइए। बाकी जिस तरह आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं कंटिन्यू लगाते रहिए। एक बार आप कमेंट में ज़रूर बता दें कि ibps clerk pre exam में प्री मॉक टेस्ट में कितना स्कोर और परसेंटाइल आपका बन रहा है, और जिस तरह का पेपर प्री एग्ज़ाम में भी अब देखने को मिल रहा है, जिस तरह के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल रहे हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आपको Smartkeeda के मॉक टेस्ट में ज़रूर देखने को मिलते हैं, क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स Smartkeeda का मॉक टेस्ट दे रहे हैं उनको पता है। तो जिनके पास भी मॉक टेस्ट नहीं है, ठीक है, तो एक अच्छा ऑफ़र Smartkeeda पर चल रहा है, जो कि ऑफ़र कल तक है ओनली बीस परसेंट का डिस्काउंट वन ईयर के प्लान पे है, जिसमें आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे और सेक्शनल मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। अभी भी देखा जाए तो काफ़ी सारे एग्जाम्स अभी होने बाकी हैं, ठीक है। तो आप कोड यूज़ करेंगे PM10 तो सीधा बीस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी आप कमेंट में ज़रूर बताएँ कि IBPS Clerk Pre exam आपका किस दिन और किस शिफ्ट में है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।